नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन Bansal, vastu कंसल्टेंट। हमेशा की तरह आज फिर आपके साथ एक और नए विषय पर चर्चा करना चाहूँगा। आप सभी अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। मैं हमेशा ही आप सभी के लिए नए नए विषय लेकर आता हूं, कोशिश करता हूं कि आपकी समस्या का हल हो जाए, क्योंकि मेरी अपनी जो वीडियो है, जितनी भी मैं अपनी वीडियो बनाता हूं उसमें आप सभी को बिल्कुल सीधी सीधी बातें बताता हूं, vastu के अनुसार कहाँ क्या होना चाहिए और क्या नहीं होना चाहिए। आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो मेरी वीडियो को ध्यान से देखें, सुने और समझें। आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूं वो है South-West Facing Plot, यानी नैऋत्य दिशा का प्लॉट। यानी आपका जो प्लॉट है उसके एक कोने में वेस्ट आता है और एक कोने में साउथ आता है, तो वो प्लॉट आपका साउथ वेस्ट फेसिंग बनता है। आप हमारे यहाँ से vastu के अनुसार लेआउट बनवाना चाहते हैं या अपने प्लॉट के, अपनी building के प्रति vastu सलाह चाहते हैं तो आप मेरे से निसंकोच होकर संपर्क कर सकते हैं। अब मैं आपको बता रहा हूँ, आपका गेट साउथ वेस्ट के भाग में साउथ कोने में डिपार्टमेंट के हिसाब से आता है और आपको गेट साउथ कॉर्नर में ही लगाना है। जो आप गेट साउथ में लगाएंगे वो गेट आपका मैक्सिमम बंद वाला होना चाहिए, जाली वाला नहीं होना चाहिए। इसमें ध्यान रखना है, गेट की जितनी ऊंचाई बनेगी उतने ही ऊंचाई के आपके पिलर होंगे और आपकी अपनी दीवार भी होगी। गेट पे आपने जो कलर करना है वो रेड कलर करना है और गेट का जो रैंप है, रैंप के ऊपर भी आपने रेड कलर करना है। इसी के साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, जो आपकी साउथ वेस्ट की दीवार है, दीवार आपकी मोटाई में सबसे ज़्यादा होनी चाहिए। इसमें आपने ध्यान रखना है, जो आपका मेन गेट के ठीक सामने ड्राइवे बनेगा उसमें आपने रेड कलर या रेडिश ब्राउन कलर का पत्थर जरूर लगवाना है। और इसी के साथ आपने ध्यान रखना है, जो आपका फ्रंट का भाग है वेस्ट कॉर्नर से लेके साउथ कॉर्नर तक, साउथ वेस्ट के भाग में आपने ना तो पानी का टैंक बनवाना है, ना हार्वेस्टिंग टैंक बनवाना है और ना ही आपने कोई बोरिंग करानी है। इस बात का आपने खासतौर पे ध्यान रखना है। इसी के साथ आपने बाहर का, जो आपके बाहर का एरिया है, आपके यहाँ ओपन नाली बनी हुई है, तो मैं आपको एक बात और कहना चाहूँगा, आप इस नाली को पत्थरों से ढकवाएं। पत्थर से ढकवाने से पहले आप अपनी नाली की क्लीनिंग यानी सफाई अच्छे तरीके से करवाकर उसके बाद आप पत्थर लगाकर इसको अच्छे तरीके से ढक दें। जब आप अपने अंदर के एरिया में और बाहर के एरिया में फर्श की धुलाई करते हैं तो पानी फर्श के ऊपर नहीं रुकना चाहिए, वो ड्रेन के अंदर, नाली के अंदर निकल जाना चाहिए। इस बात का आपने ध्यान रखना है। जो बातें मैंने आपको बताई है आपका प्लॉट, आपका घर साउथ वेस्ट फेसिंग बनता है और आपका गेट साउथ के भाग में लगा हुआ है, तो आप मेरी वीडियो को अच्छे तरीके से सुने, समझे और विचार करें। उसके बाद आप अपने यहाँ पर बदलाव करेंगे तो मेरा अपना ये मानना है कि आपको बहुत अच्छे रिजल्ट ज़रूर मिल जाएंगे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।